Hello guys, birds care info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Parrot के फुल डे डाइट प्लान के बारे में। सो, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम टाइमिंग की बात करेंगे कि कब कब अपने Parrot को Food देना है। सबसे पहले तो मॉर्निंग के छः बजे देना है, फिर फोर आवर्स का गैप करके दस बजे देना है, फिर थ्री आवर्स का गैप करके एक बजे देना है, फिर फोर आवर्स का गैप करके पाँच बजे देना है। मतलब दिन में फोर टाइम्स अपने Parrot को Food देना है। अब हम ये बात करेंगे कि हम अपने Parrot को क्या-क्या खिला सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो डाइट बताने जा रहा हूँ वो आपके Parrot के लिए काफ़ी हेल्दी रहने वाला है। सो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले हम मॉर्निंग टाइम से स्टार्ट करेंगे कि हमें अपने Parrot को मॉर्निंग टाइम में क्या देना है। तो मॉर्निंग के छः बजे देना है स्प्राउट्स। स्प्राउट्स के लिए आपको लेना है काला चना, गेहूं और हरे मूंग की दाल। इन तीनों को रात में पानी में डाल देना है और सुबह में अच्छे से धोकर अपने Parrot को खाने के लिए दे देना है। तो दोस्तों क्या होता है, जब हम अपने Parrot को सनफ्लावर Seed, कॉर्न जैसे हैवी हैवी Food देते हैं तो उनका डाइजेस्ट बिगड़ जाता है और ऐसे में अगर आप अपने Parrot को स्प्राउट्स नहीं देते तो उसका हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। इसलिए Parrot को डेली स्प्राउट्स देना है ताकि उनका डाइजेशन सही रहे। अब हम बात करेंगे छः बजे के बाद दस बजे क्या देना है। तो दस बजे देना है mix fruits and vegetable. Fruits में आप दे सकते हैं, किसी दिन एप्पल दे दिया तो किसी दिन गुआवा दे दिया तो किसी दिन ग्रेप्स दे दिया तो किसी दिन पपाया। और वेजिटेबल्स में ऑनियन, गार्लिक एंड जिंजर को छोड़कर हम अपने Parrot को कोई भी वेजिटेबल दे सकते हैं। तो क्या करना है, कोई भी एक फ्रूट एंड वेजिटेबल लेकर अपने Parrot को दस बजे दे देना है। उसके बाद आती है दोपहर के एक बजे के। तो दोपहर को एक बजे क्या देना है, तो दोपहर के एक बजे देना है मिक्स Seed. Parrot के लिए मिक्स Seed कैसे बनाना है इस पर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को ज़रूर देखना। अब हम बात करेंगे शाम के पाँच बजे क्या देना है अपने। तो दोस्तों शाम के पाँच बजे हम अपने Parrot को कुछ भी दे सकते हैं, लाइक किसी दिन बॉयल्ड राइस दे दिया तो किसी दिन रोस्टेड राइस दे दिया तो किसी दिन रोटी दे दिया तो किसी दिन बॉयल्ड स्प्राउट्स दे दिया तो किसी दिन कॉर्न दे दिया।
तो इस तरह आप अपने Parrot का फुल डे डाइट प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे जो मेन बात आता है कि जब भी हम अपने Parrot को Food दें तो उसका बाउल अच्छे से साफ़ कर दें ताकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना फैले। और Parrot के केज में 24 आवर्स फ्रेश वाटर का एक बाउल रहना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.